वेलकम टू SS Defense Academy फ्रेंड्स आज के इस वीडियो सेशन्स में मैं आप सभी के साथ डिसकस करने वाला हूँ SSC Constable GD का जो एक्जामिनेशन्स आज कंड़क्ट हुआ है यानि 17 जनवरी 2023 को सेकेंड सिप में तो सेकेंड सिप में जितने भी GKGS के प्रश्णे पूछे गए हैं और जो कैनिडेट एक्जामिनेशन्स के बाद मुझे कोस्टन सेयर किये थे उस कोस्टन को वेरिफाइड करने के बाद ही आप सभी को या एक्जाम एनलाइसिस दे रहा हूँ तो आपको इस स्क्रीन पर जितने भी कोस्टन दिखाई देंगे वो 100% real और authentic होगा तो चलिए देरी नग करते हुए सभी कोस्टन को एक एक करके discuss कर लेते हैं वीडियो सेशन्स एंड होने के बाद आप इसका PDF पी डाउनलोड कर सकेंगे टेलिग्राम चलंज से जुड़के जिसका लिंक डिस्क्रीप्शन बॉक्स में आपको देखने को मिल जाएगा फर्स्ट कोश्टन पूछा गया था पश्चिम बंगाल की रजधानी कहा है कोलकत्ता इसका correct answer था next question पूछा था भारत ने Olympics में कब भाग लिया है तो 1922 में भाग लिया था third question पूछा गया था सितारा देवी किस निर्थ से संबंधी थे तो ये कथक निर्थ से संबंधी थे अनुछेद 25 से 28 किस संबंधी थे तो धार्मिक स्वतंतरता के अधिकार से संबंधी थे फिफ्त कोशन्स पुछा गया था करनाटक के बरतमान में मुख मंतरी कौन है स्रीबसो राज बोमई है नेक्श कोशन्स पुछा गया था आजमगड के उपचुनाओं में ने रहुआ ने किसको हराया है तो धर्मेंद्र यादो को हराया है किरिकेट में खाली बॉल पर बने रन को क्या कहते हैं अगला कोशन पुछा गया था उत्तर परदेश में नहीं मनाये जाने वारा तेवहार कौन सा है जो फोरिसा का तेवहार है नहीं कि उत्तर परदेश का इथनोल और पानी में किसका प्रिश्टनाव अधिक होता है तो पानी का प्रिश्टनाव अधिक होता है महात्मा गांधी ने सविने अवग्या अंदोलन कब वापस लिया था तो 1934 में वापस लिया था इसका शुरुवात हुआ सा 1930 में एक बिदूत अपगटन से related question था इसका exact मुझे questions नहीं मिल पाया ठीक है next question पुछा गया था सुंग बंस के संस्थापक कौन है तो सुंग बंस के संस्थापक है पुष्य मित्र सुंग अगला question पुछा गया था 200 में भारत का ताजे पानी का percentage कितना है 200 में भारत का ताजे पानी का percentage है 4% तो ये मुझे 20 में 13 questions मिला है तो आज के लिए इतना ही मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक लिए जाएंगे